हेलो मैम, एक हज़ार BEST MCQ सीरीज़ में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। यूपीएससी और Upsc के प्रीलिम्स एग्जाम को लेकर, जीएस और Current Affairs के प्रिपरेशन को लेकर हमने यहाँ पर इस सीरीज़ के आज इस चौथे सेट को लेकर यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे। आज का जो टॉपिक है, देखा जाए तो यहाँ पर हमने पिछले तीन लेक्चर में हमने बेसिकली यहाँ पर indian economy के टॉपिक्स को, क्वेश्चन को डिस्कस किया है। आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं एग्रीकल्चर रिलेटेड क्वेश्चन, जो भी कॉन्सेप्ट, स्टैटिक और यहाँ पे उनसे रिलेटेड करंट बेसिस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर एक विशेष टॉपिक, क्योंकि एग्रीकल्चर से आ, पिछले कुछ एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछने लगे हैं, इसलिए आज का जो हमारा पूरा सेशन है ये एग्रीकल्चर को यहाँ पर बेस्ड है। तो आइए देखते हैं यहाँ पर कौन कौन से यहाँ पे क्वेश्चन है और किस तरह के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाने की संभावनाएं हो सकती हैं। पहला क्वेश्चन आज का हमारा है, केसर की खेती के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसके लिए गर्मियों में 35 या 40 डिग्री सेल्सियस और सर्दियों में लगभग 15 से 20 माइनस पंद्रह से माइनस बीस डिग्री सेल्सियस तक के तापमान की आवश्यकता होती है। दूसरा, इसके लिए प्रतिवर्ष 1000 से 1500 मिलीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो बताइए यहाँ पर केसर की खेती को लेकर इसमें कौन सा क्वेश्चन सही है? ऑप्शन यहाँ पे दो दिए हैं और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपके पास आंसर का ऑप्शन पिकअप करने का टाइम है, तो दस सेकेंड है, आप अपने आंसर यहाँ पे पिक कर सकते हैं। एग्रीकल्चर से रिलेटेड ये पहला क्वेश्चन। चलिए फटाफट यहाँ पे अपने अपने आंसर यहाँ पे पिक करें। केसर की खेती को लेकर कौन सा यहाँ पे ऑप्शन सही है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, ए बी सी डी। ध्यान से यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, स्टार्टिंग यहाँ पर थोड़ी सी अच्छी होगी तो यहाँ पर थोड़ा सा आगे का क्वेश्चन सेशन वाइज सेशन चीज़ों को बेहतर भी करना है, नॉलेज चेकआउट करनी है और अपनी नॉलेज के साथ साथ यहाँ पे जो कमियाँ रह जाएं, देखिए इन सेशन को पूरा करने के बाद इनका रिवीजन ज़रूर कर लें, टॉपिक से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ लें, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। चलिए आइए देखते हैं इसका आंसर क्या है। देखिए पहले का आंसर है आपका सी है, ठीक है। इसकी व्याख्या थोड़ा सा चेक कर लेते हैं, सी यहाँ पर क्यों सही है। देखिए भारत में जो केसर की खेती है ये आपको जून और जुलाई के महीनों के दौरान यहाँ पर होती है तथा कुछ स्थानों पर ये अगस्त और सितंबर में होती है। ओवरऑल देखा जाए तो मोस्टली जून जुलाई या जून से सितंबर तक के समयावधि के दौरान देश के अलग अलग हिस्सों में होती है। यहाँ पर देखिए अक्टूबर में इसमें फूल आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। किस महीने में? अक्टूबर माह में इसमें फूल आना शुरू होते हैं। दशाएं कैसी होनी चाहिए इस फसल के लिए? तो समुद्र तल से जो ऊंचाई है 2000 मीटर की ऊंचाई पर केसर की खेती के लिए अनुकूल होता है। मृदा जो होनी चाहिए उसका पीएच मान 6 से 8 होना चाहिए, इसके बीच होना चाहिए। कैलकेरियस यहाँ पे हम कह सकते हैं वाली मृदा, जिसमें हम कह सकते हैं कि मिट्टी में प्रचुर मात्रा में कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता हो, क्योंकि हम यह कैल्शियम कार्बोनेट जो होता है वो केसर के उत्पादन के लिए आपका अच्छा होता है। इसके अलावा जो जलवायु यहाँ पर है, ठीक है, जलवायु देखिए, केसर की खेती के लिए उपयुक्त गर्मी और सर्दियों वाली जलवायु की आवश्यकता होती है और इसलिए गर्मियों में ये तापमान जो होता है पैंतीस से चालीस डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए, सर्दियों में पंद्रह डिग्री सेल्सियस नहीं होना चाहिए। ठीक है, कथन एक सही है। इसमें पर्याप्त वर्षा की आवश्यकता भी होती है और एक हज़ार से पंद्रह सौ मिलीमीटर की वर्षा होनी चाहिए, अतः कथन दो भी यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, फसल विविधीकरण से तात्पर्य किसी विशेष कृषि क्षेत्र पर कृषि उत्पादन में नई फसलों या फसल प्रणालियों को जोड़ने से है। दूसरा, फसल विविधीकरण मृदा के लिए अच्छा है और फसल उत्पादकता को भी बढ़ा सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो क्वेश्चन नंबर दो का आंसर बताइए। फसल विविधीकरण से यह टॉपिक जुड़ा हुआ है, कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है? फसल विविधीकरण। चलिए सभी लोग अपना अपना आंसर पिक करें, इसके बाद यहाँ पे आंसर को डिस्कस करेंगे कौन सा सही होगा फसल विविधीकरण को लेकर। क्वेश्चन नंबर टू, चलिए आंसर यहाँ पे चेक कर लेते हैं। देखिए इसमें भी आंसर आपका सी सही है, ठीक है, अर्थात दोनों ही ऑप्शन। होता क्या है देखिए, फसल विविधीकरण जब नई, यहाँ पर देखिए नई फसलों या फसल प्रणालियों को कृषि उत्पादन से जोड़ने का तात्पर्य है फसल विविधीकरण, जिसमें एक विशेष कृषि क्षेत्र पर कृषि उत्पादन की पूरक मूल्यवर्धित फसलों के विपणन से लाभ प्राप्त इसमें किया जाता है। इसलिए कथन एक आपका सही है। फसल प्रणाली अगर देखा जाए तो फसलों उनके अनुक्रम प्रबंधन तकनीकों से संबंधित होता है और उनका उपयोग किसी विशेष कृषि क्षेत्रों में वर्षों से किया जाता है। भारत में अगर देखा जाए जो फसल के कृषि प्रणाली को लेकर, तो यहाँ पर देखिए क्रमिक फसल, एकल फसली व्यवस्था, अंतर फसली, रिले क्रॉपिंग, मिश्रित फसल, अंतर फसली और अवनालिका फसली यहाँ पर ली जाती है। अधिकतर जो किसान हैं उनकी आजीविका और आय के साधनों को बढ़ाने के लिए मिश्रित फसल पशुधन प्रणाली को यहाँ पर उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ देखिए जो पशुपालन है ये पशु कृषि विज्ञान और विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम पालतू पशुओं जैसे कि गाय, भैंस, कुत्ते, भेड़, घोड़ा के विभिन्न पक्षों जैसे अभोजन, आश्रय, स्वास्थ्य, प्रजनन आदि का यहाँ पे इसमें हम अध्ययन करते हैं। पशुपालन से तात्पर्य है कि पशुधन को बढ़ाने और इनके चयनात्मक प्रजनन से यह कृषि की एक शाखा के रूप में है। फसल विविधीकरण में है हम कीट, खरपतवार, रोग नियंत्रण, मिट्टी के स्वास्थ्य की देखभाल करने के लिए महत्वपूर्ण है और इसके लिए अन्य कई लाभ हैं। इसके कारण यहाँ पे बढ़ी हुई फसल उत्पादकता पर्यावरण और आर्थिक लाभ दोनों के लिए उपयुक्त होती है। इसलिए कथन दो आपका सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पे आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा दूध उत्पादक है। दूसरा, उत्तर प्रदेश भारत में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक है।
उपर्युक्त में से कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। चलिए तो बताइए यहाँ पे दुग्ध उत्पादक से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन है। कई बार इस तरह के प्रश्नों को पूछा जाता है। उत्पादन के आधार पे कृषिगत जो उत्पादन है सबसे अच्छी और सबसे यहाँ पे ज़्यादा किन राज्यों में होती है, ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर कितने लोगों को पता है। क्वेश्चन नंबर तीन का ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है। दस सेकेंड है आपके पास, अपने आंसर को पिक करेंगे क्वेश्चन नंबर तीन का, उसके बाद हम यहाँ पे अपना आंसर देखेंगे। चलिए फटाफट आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर तीन। चलिए यहाँ पे आंसर चेक कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन का। आई होप अब तक आपने आंसर दे लिया होगा। देखिए आंसर आपका है बी है, ठीक है। भारत देखिए विश्व में विश्व वर्तमान में विश्व का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादक है, जो पिछले पाँच वर्षों में 6.4 परसेंट की दर के साथ डेयरी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में पाँच परसेंट का योगदान करने वाली एकल सबसे बड़ा कृषि उत्पाद है। अतः कथन एक यहाँ पे आपका सही नहीं है भारत, ठीक है। देखा जाए वित्त वर्ष 2022 में भारतीय डेयरी उद्योग ने 9 से 11 परसेंट की यहाँ पे बढ़ने की उम्मीद है। डेयरी क्षेत्र राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में पाँच प्रतिशत का योगदान करती है और आठ करोड़ से अधिक किसानों को यहाँ पे रोजगार देती है। शीर्ष पांच दूध उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश देखा जाए तो सोलह दशमलव तीन thirty point five two M M T, Rajasthan बारह दशमलव छः तेईस दशमलव छः नौ एम एम टी, मध्य प्रदेश आठ दशमलव पाँच परसेंट पंद्रह दशमलव nine one M M T, Andhra Pradesh आठ परसेंट पंद्रह दशमलव जीरो चार एम एम टी और गुजरात सात दशमलव सात परसेंट यानी चौदह दशमलव एम एम टी के साथ यहाँ पर उत्पादन पाँच शीर्ष पाँच उत्पादक राज्य हैं। अतः यहाँ पे देखा जाए तो कथन दो आपका सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तीन पे आते हैं, ठीक है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, बाजरा पानी या इनपुट गहन फसल नहीं है। दूसरा, बाजरा ग्लूटेन मुक्त है और कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला भोजन है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो ये बताइए कि यहाँ पर बाजरा से रिलेटेड जो यहाँ पे टॉपिक दिया, जो दो पॉइंट बनाए गए हैं, दोनों पॉइंट्स में यहाँ पे सही क्या है ये आपको बताना है। ए बी सी डी यहाँ पे चार ऑप्शन हैं। तो चलिए जल्दी से आंसर बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Question number four, question number four का आंसर दीजिए।
चलिए आंसर यहाँ पे चेक करते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन का क्या आंसर है? देखिए आंसर है आपका फोर का सी है। क्यों सही है? देखिए बाजरा पोषक अनाज में ज्वार, बाजरा, रागी शामिल हैं। खनिजों, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन के साथ यहाँ पर प्रोटीन और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं। उन्हें बच्चों के पोषण संबंधी परिणामों में सुधार लाने के एक आदर्श विकल्प के रूप में भी देखा जाता है। बाजार से जुड़े बहुआयामी लाभ, पोषण सुरक्षा, खाद्य प्रणाली सुरक्षा, किसानों के कल्याण संबंधित मुद्दों के पोषण के समाधान में ये मदद कर सकते हैं। देखा जाए तो इन्हें क्लाइमेट रेजिलिएंट क्रॉप भी कहा जाता है, क्योंकि बाजरे फसल प्रतिकूल जलवायु, कीटों, बीमारियों के लिए यहाँ पे अधिक प्रतिरोधी हैं। अतः बदलते वैश्विक जलवायु परिवर्तनों में भी भूखमरी से निपटने के लिए स्थायी खाद्य स्रोत यहाँ पे साबित हो सकते हैं। बाजरा पानी या इनपुट गहन फसल नहीं है। इस फसल की सिंचाई के लिए अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है। जलवायु परिवर्तन लचीली कृषि प्रणालियों के निर्माण के लिए एक अस्थायी रणनीति बनाने में भी सहायक है। अतः कथन एक सही है। पोषण सुरक्षा बाहर बाजरे में आहार युक्त फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। इस पोषक अनाज में लोहा, फोलेट, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, तांबा, विटामिन, एंटीऑक्सीडेंट कई प्रकार के यहाँ पे प्रचुर तत्व पाए जाते हैं। और ये पोषक तत्व जो होते हैं केवल बच्चों के स्वास्थ्य के लिए, विकास के लिए, बल्कि वयस्कों में हृदय और मधुमेह के जोखिम को कम करने में भी सहायक होते हैं। देखा जाए तो ये ग्लूटेन फ्री हैं और ग्लाइसेमिक यहाँ पर इंडेक्स की कमी से युक्त बाजरा डायबिटिक मधुमेह के पीड़ित व्यक्तियों के लिए एक उचित खाद्य पदार्थ भी है। साथ ही हृदय संबंधी बीमारियों और पोषण संबंधी बीमारियों को, पोषण संबंधी दिमागी बीमारियों को भी यहाँ पर से निपटने में यहाँ पर मदद कर सकता है। अतः कथन दो भी यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर पाँच पे आते हैं, ठीक है। कपास के संदर्भ में बताएं कि निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे सही है। पहला, यह एक सूखा प्रतिरोधी फसल है और शुष्क जलवायु के लिए उपयुक्त है। दूसरा, दक्कन के पठार की मिट्टी कपास की फसल उगाने के लिए उपयुक्त है। तीसरा, गुजरात भारत का प्रमुख कपास उत्पादक राज्य है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए है केवल एक और दो, बी है केवल दो, सी है एक और तीन, डी है एक दो तीन। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर बताइए। ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है? चलिए जल्दी से बताएं क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर। दस सेकंड है आपके पास। कपास से रिलेटेड तीन यहाँ पर ऑप्शन आपके समक्ष हैं, तीनों को अच्छे से पढ़िए और इसका राइट आंसर दीजिए। Question number five, A B C D में इसका राइट आंसर क्या है?
चलिए यहाँ पे आंसर इसका चेक करते हैं। I hope अब तक आपने आंसर दे लिया होगा कपास के बारे में। देखिए आंसर आपका है फाइव का डी है। व्याख्या समझ लेते हैं थोड़ी सी, यहाँ पे इसके बारे में जानकारी लेते हैं। खरीफ, देखिए खरीफ की जो फसल है इसे तैयार होने में छः से आठ महीने लग सकते हैं। सूखा प्रतिरोधी फसल के लिए शुष्क जलवायु आदर्श मानी जाती है। इस फसल को विश्व की 2.1 परसेंट कृषि योग्य भूमि पर उगाया जाता है और विश्व की 27 प्रतिशत यहाँ पे वस्त्र आवश्यकताओं को पूरा करता है। इनके लिए 21 से 30 डिग्री सेल्सियस का तापमान चाहिए और वर्षा करीब 50 से 100 सेंटीमीटर। मिट्टी जो होती है यहाँ पर इसके लिए कपासी मिट्टी, रेगुर मिट्टी, दक्कन के पठार की मिट्टी इसके लिए यहाँ पे उपयुक्त मानी जाती है। अतः कथन दो सही है। उत्पाद जो प्राप्त होते हैं फाइबर, तेल और पशुचारा और शीर्ष कपास उत्पादक राज्यों में चीन, भारत और यूएसए हैं, जबकि भारत के शीर्ष उत्पादक जो राज्य हैं इसमें गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और राजस्थान है। अतः कथन तीन भी यहाँ पर आपका सही है। चलिए आते हैं अगले अपने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह में। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। जीवामृत, बीजामृत, अच्छदाना अच्छदाना और वापसा यानी वाष्प, उपयुक्त में से कौन जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के स्तंभ हैं? ए केवल एक दो तीन, बी एक दो, सी दो चार और डी एक दो तीन चार। तो बताइए यहाँ पर जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग किसे कहा जाता है, इसके कौन से यहाँ पे चार स्तंभ में से कौन कौन से इसके स्तंभ के रूप में यहाँ पर माने जाते हैं। चलिए जल्दी से बताएं, जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग से कौन कौन से रिलेट करते हैं, उसके अनुसार यहाँ पर आपके पास दस सेकंड है अपने ऑप्शन को ऐड करने के लिए। ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है? चलिए जल्दी से आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो क्वेश्चन नहीं आए उनको आप स्किप कर दें, उनके बारे में पढ़ें और उनके साथ साथ उनसे डिटेलिंग पर थोड़ा सा ध्यान दें, क्योंकि अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन बनता है तो आप वहाँ पर उसके बारे में परिचित रहें। चलिए क्वेश्चन नंबर छः को देखते हैं। ठीक है, डी यहाँ पर राइट आंसर है, ए बी सी डी सभी सही हैं। ठीक है, जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग मूल रूप से महाराष्ट्र के किसान सुभाष पालेकर के द्वारा विकसित रसायन मुक्त कृषि पर कृषि का एक रूप है। यह विधि कृषि पारंपरिक भारतीय प्रथाओं पर आधारित है। इस विधि में कृषि लागत जैसे उर्वरक, कीटनाशक, गहन सिंचाई की कोई आवश्यकता नहीं है, जिसमें कृषि लागत में आश्चर्यजनक रूप से गिरावट आती है। इसलिए इसे जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग कहते हैं। इसके चार स्तंभ हैं। जीवामृत, जिसमें पालतू पशुओं के गोबर, मलमूत्र किण्वित करके उपयोग में लाया जाता है। इससे मिट्टी में सूक्ष्म जीवों को एक अनुकूल स्थिति प्राप्त होती है। इसी के साथ साथ बीजामृत, इसमें जीवामृत के समान सामग्री होती है। यह अंकुरों को मिट्टी और बीज जनित बीमारियों से बचाती है। आच्छादन यानी कि मल्चिंग, इसके माध्यम से मृदा में आर्द्रता और वातना यानी अरेट्रेशन में यहाँ पे सहायता मिलती है। और वाष्पा यानी मॉइस्चर, वाष्प एक ऐसी स्थिति है जिसमें वायु और जल के कण मृदा में उपस्थित होते हैं। इससे अति सिंचाई में कमी आती है तथा कम समय के लिए ही निश्चित अंतराल में सिंचाई की आवश्यकता होती है। अतः विकल्प डी आपका सही है।
Next question, question number seven को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से परिशुद्ध कृषि की विशेषता है? पहला, उच्च कृषि उत्पादकता। दूसरा, फसल उत्पादन में अधिक रासायनिक अनुप्रयोग। तीसरा, जल संसाधनों का कुशल उपयोग। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए है केवल एक और दो, बी है दो और तीन, सी है एक और तीन, डी है एक दो तीन। तो ये बताइए इसमें कौन सा परिशुद्ध कृषि की विशेषता है? तीन ऑप्शन है, दस सेकेंड है आपके पास अपने आंसर को पिक करने के लिए। यहाँ पे तीन कथन दिए गए हैं, उसके अनुसार यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन है, ए, बी, सी या डी। कौन सा सही है? अपने अपने आंसर यहाँ पे पिक करें, उसके बाद इसके आंसर को चेकआउट करेंगे, व्याख्या देखेंगे, थोड़ी सी नॉलेज गेन अप करेंगे। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सात, चलिए आंसर चेक करें। क्वेश्चन नंबर सेवन का सभी लोग यहाँ पे अपने अपने आंसर यहाँ पे पिक कर चुके होंगे। ठीक है, सात का आंसर है यहाँ पे सी, ठीक है, एक और तीन यहाँ पे सही है। क्यों सही है? देखिए, परिशुद्ध कृषि के अंतर्गत यहाँ पे sensor, remote sensing, deep learning, artificial intelligence, internet of things में हुए विकास के व्यवहार में लाकर दक्षता, पर्यावरणीय निरंतरता का संवर्धन और उपयोग कर मृदा, पौधों और पर्यावरण की निगरानी के माध्यम से कृषि उत्पादकता बढ़ाने में यहाँ पे लाभ होता है। देखा जाए तो यहाँ पे लाभ के कई अन्य टॉपिक इसमें सम्मिलित हैं। किस किस तरीके के लाभ यहाँ पे किसानों को मिलेंगे? पहला कि उन्हें कृषि उत्पादकता उनकी बढ़ेगी। दूसरा, मृदा का जो क्षरण लगातार हो रहा है उसमें कमी आएगी। तीसरा, फसल के उत्पादन में हम किसी प्रकार के रासायनिक अनुप्रयोग से बचेंगे, उनको कम कर सकेंगे। जल संसाधनों का हम बेहतर तरीके से उपयोग कर पाएंगे। गुणवत्ता, मात्रा, उत्पादन की कम लागत के लिए आधुनिक रूप से यहाँ पर कृषि पद्धतियों का प्रचार प्रसार करेगी और किसानों के सामाजिक आर्थिक स्थिति में बदलाव लाएगी। तो आंसर है यहाँ पर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एट पे आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वर्ष 2020 में भारत दुनिया का शीर्ष चावल निर्यातक था। दूसरा, भारत का अधिकांश बासमती चावल अफ्रीकी देशों में जाता है। तीसरा, गोल्डन राइस बासमती चावल की प्राकृतिक रूप से उगाई जाने वाली सबसे अच्छी किस्म है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए। पहला है एक एक, दूसरा है एक और दो, सी है तीन और डी है दो और तीन। तो यहाँ पे बताइए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर कौन सा होगा? ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट का आंसर दीजिए। चलिए जल्दी से यहाँ पे इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित कथनों में से यहाँ पे कौन सा सही है? चार यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है ए बी सी डी में से दस यहाँ पर आप जल्दी से दस सेकंड है सभी के पास अपने अपने आंसर को पिक करें और यहाँ पर हम फिर इसके आंसर को देखेंगे कितने लोगों का सही होगा। परफॉर्मेंस वाइज, रिपोर्ट वाइज यहाँ पर आप कैसा कर रहे हैं ज़रूरी है, अंतिम कुछ समय है और इसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग यहाँ पर करना है। इसलिए सेशन पूरा करें, सभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करें और जाकर उसके बाद उसका रिवीजन ज़रूर करें। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर क्वेश्चन नंबर एट का।
देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट का आंसर, भारत दुनिया का शीर्ष चावल निर्यातक है जिसने 2020 में करीब 18 मिलियन टन अनाज यहाँ पे जैविक चावल बेचकर पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए कमाए। लगभग एक चौथाई प्रीमियम बासमती है इसमें और कथन एक यहाँ पर सही है। बासमती चावल खरीदने में पचहत्तर देशों में ज़्यादातर पश्चिम एशियाई देश, अमेरिका, ब्रिटेन है, जबकि गैर बासमती अधिकांश हिस्सा अफ्रीकी देशों में पड़ोसी देशों नेपाल तथा बांग्लादेश के द्वारा आयात किया जाता है। अतः कथन दो यहाँ पे सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर है ए। इसके अलावा कुछ और चीज़ों को भी यहाँ पर समझ लें। हाल ही में coalition coalition for GM free India के अनुसार 2021 में भारत द्वारा यूरोपीय संघ के देशों को निर्यात की जाने वाली एक खेप 500 टन आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम चावल का पता चलने से भारत और कृषि बाजार की प्रतिष्ठा को नुकसान हुआ। हालांकि भारत का कहना है कि जीएम चावल भारत में व्यावसायिक रूप से नहीं उगाया जाता और यह केवल निर्यात हेतु उगाया जाता है। भारत ने केवल जीएम का फसल, बीटी कपास, व्यावसायिक खेती को मंजूरी दी है और देश में किसी भी जीएम खाद्य फसल को व्यावसायिक खेती के लिए मंजूरी नहीं दी गई है। संभवतः जीएम चावल की सबसे प्रसिद्ध किस्म गोल्डन राइस है, अतः कथन तीन यहाँ पे सही नहीं है। गोल्डन राइस में यहाँ पर देखा जाए तो डैफोडिल्स और मक्का के पौधे के जीन सम्मिलित किए गए हैं जो कि यहाँ पर विटामिन ए से समृद्ध है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चाय एक उष्णकटिबंधीय उपोष्णकटिबंधीय पौधा है और गर्म और आर्द्र जलवायु में अच्छी तरह से बढ़ता है। इसकी वृद्धि के लिए आदर्श तापमान 20 डिग्री से 30 डिग्री है। चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी थोड़ी अम्लीय होती है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? केवल एक, बी है एक और तीन, सी है दो और डी है एक दो तीन। तो ये बताइए क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पे कौन सा आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए। ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है? चलिए जल्दी बताएं, दस सेकंड है। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर दीजिए। चाय से संबंधित, चाय के बारे में जो जानकारी यहाँ पर लिखी हुई है इनमें से कौन कौन से कथन यहाँ पे सही हैं यही आपको बताना है। चाय के बारे में आपने पढ़ा होगा भूगोल में, कृषि में, एग्रीकल्चर के टॉपिक में। चलिए आइए क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। देखिए आंसर है आपका डी है। ठीक है, क्यों है? देखिए चाय कैमेलिया साइनेंसिस के पौधे से बना एक पेय है। पानी के बाद यह दुनिया का सबसे ज़्यादा पिया जाने वाला पेय है। ऐसा माना जाता है कि चाय की उत्पत्ति उत्तर पूर्वी भारत, उत्तरी म्यांमार, दक्षिण पश्चिम चीन में हुई थी, लेकिन यह निश्चित नहीं किया जा सकता इसमें वास्तव में पहली बार कहाँ पाई गई। इस बात के प्रमाण है कि पाँच हज़ार पाँच हज़ार साल पहले चीन में चाय का सेवन किया जाता था। जलवायु, चाय एक उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय पौधा है तथा गर्म और आर्द्र जलवायु में इसकी अच्छी पैदावार होती है। कथन एक इसलिए यहाँ पर आपका सही है।
इसके अतिरिक्त तापमान देखिए, इसकी वृद्धि है तो आदर्श जो तापमान है 20 से 30 डिग्री सेल्सियस है तथा 35 से ऊपर और 10 से नीचे का तापमान इसके लिए हानिकारक होता है, अतः कथन दो भी यहाँ पर सही है। हालांकि इसके लिए पूरे वर्ष समान रूप से वितरित 150 से 300 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है और मिट्टी चाय की खेती के लिए सबसे उपयुक्त छिद्रयुक्त अम्लीय मिट्टी या कैल्शियम के बिना होती है जिसे जल आसानी से प्रवेश कर सके। अतः कथन तीन भी यहाँ पर सही है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। भारत में भारत ने निम्नलिखित में से किस अनुवांशिक रूप से संशोधित जीएम फसल की व्यावसायिक खेती को मंजूरी दी है? पहला बीटी कपास, दूसरा गोल्डन राइस, तीसरा एच टी बीटी कपास, चौथा बीटी बैगन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। ए है एक और दो, बी है दो और चार, सी है एक और डी है एक तीन चार। तो ये बताइए भारत ने निम्नलिखित में से किस अनुवांशिक रूप से संशोधित जीएम फसल की व्यावसायिक खेती को मंजूरी दी है? चलिए जल्दी से बताएं इसका आंसर कौन सा होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन नंबर दस का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस का देखिए आंसर। देखिए आंसर है आपका सी। जीएम जो फसलें हैं, जीएम खाद्य पदार्थों उन पौधों से प्राप्त होते हैं जिनके जीन कृत्रिम रूप से संशोधित किए जाते हैं। आमतौर पर इसमें किसी विशिष्ट प्रजाति के अनुवांशिक गुणों या सामान्य प्रजाति की फसलों की उपज में वृद्धि, खरपतवार के प्रति सहिष्णुता, रोग व सूखे के प्रति प्रतिरोध और इसमें पोषक सुधार के लिए संस्करण विधि अपनाया जाता है। संभवतः जीएम चावल सबसे प्रसिद्ध गोल्डन राइस है। गोल्डन राइस में डैफोडिल्स और मक्का के पौधे के जीन सम्मिलित किए गए हैं और यह विटामिन ए से यहाँ पे भरपूर है। भारत ने केवल जीएम फसल बीटी कपास की व्यावसायिक खेती को मंजूरी दी है और देश में किसी भी जीएम फसल खाद्य खाद्य फसल को व्यावसायिक खेती के लिए मंजूरी यहाँ पर नहीं दी गई है। हालांकि कम से कम 20 जीएम फसलों के सीमित क्षेत्र परीक्षण की अनुमति दी गई है। इसमें जीएम फसल की चावल की किस्में हैं जो कीड़ों और बीमारियों के प्रति प्रतिरोध सुधार करती है, साथ ही संकर बीज उत्पादन और पोषण संबंधी वृद्धि भी शामिल है। इसके अलावा अनाधिकृत एसटीबीटी कपास की बीटी बैगन फैसले से व्यावसायिक रूप से उगाए जा रहे हैं और सैकड़ों उत्पादकों ने सरकारी प्रतिबंध की खुलेआम यहाँ पर अवहेलना की है। तब विकल्प सी यहाँ पर सही है। आते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। रबी फसल के संदर्भ में यहाँ पर बताना है निम्नलिखित कौन सा कथन सही है। पहला है फसलों के बीज अंकुरण के लिए गर्म जलवायु की आवश्यकता होती है। दूसरा, ये फसलें पूरी तरह वर्षा पर निर्भर होती हैं। तीसरा, दलहन और बाजरा रबी की प्रमुख फसलें हैं। नीचे दिए कूट का सही विकल्प प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। ए है केवल एक, बी है दो और तीन, सी है केवल तीन और डी है एक दो तीन। तो बताइए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ग्यारह का आंसर कौन सा सही होगा। रबी फसल को लेकर यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन सा सही है? ए बी सी डी में से इसका राइट आंसर कौन सा है? जल्दी से अपने अपने आंसर यहाँ पे पिक करें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, रबी फसल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही है?
चलिए आंसर यहाँ पर चेक करते हैं रबी फसल के बारे में। देखिए आंसर है आपका ए, ठीक है, आंसर है आपका ए है। क्यों है देख लेते हैं। देखिए व्याख्या है, ऐसी फसलें जो लौटते मानसून या निवर्त निवर्तन या पूर्वोत्तर मानसून ऋतु के समय बोई जाती हैं, अर्थात अक्टूबर माह से इनकी बुआई शुरू हो जाती है। रबी या शरद ऋतु की फसल ये कहलाती हैं। इन फसलों के बीजों के अंकुरण के लिए गर्म जलवायु, फसलों की वृद्धि हेतु तो ठंडी जलवायु की यहाँ पर आवश्यकता होती है। अतः कथन आपका एक सही है। इन फसलों की कटाई आमतौर पर गर्मी के मौसम में अप्रैल मई के दौरान होती है और वर्षा का रबी की फसल पर ज़्यादा असर नहीं पड़ा। अतः कथन दो वहाँ पर आपका सही नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन लेते हैं। और साथ ही यहाँ पर कुछ और चीज़ें हैं कि खरीफ की फसलें वर्षा के पैटर्न पर यहाँ पर निर्भर करती हैं। रबी की जो प्रमुख फसलें हैं इसमें गेहूं, चना, मटर, जौ शामिल हैं, जबकि यहाँ पे चावल, मक्का, दालें जैसे उड़द, मूंग दाल, बाजरा प्रमुख की यहाँ पर आपको बाजरा जो होते हैं आपके खरीफ की फसलें हैं। तो कथन तीन यहाँ पर आपका सही नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बारह, आइए देखते हैं यहाँ पे निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। पहला इसमें देखिए लिखा हुआ है, इसका उपयोग मसालों, रंगों, दवाओं, कॉस्मेटिक और धार्मिक उद्देश्यों के लिए किया जाता है। दूसरा, भारत इसका एक प्रमुख उत्पादक और निर्यातक है। तीसरा, इसके विकास के लिए अधिक वर्षा और 1500 मीटर की ऊंचाई की आवश्यकता होती है। उपर्युक्त कथन में से किस कृषि उत्पाद का सबसे उपयुक्त वर्णन किया गया है? ए हल्दी, बी तंबाकू, सी केसर और डी खुबानी। तो बताइए यहाँ पर जो नीचे यहाँ आपको ऊपर क्वेश्चन में तीन कथन दिए गए हैं, ये तीनों ही कथन नीचे दिए गए किस कृषि उत्पाद से संबंधित हैं? चार ऑप्शन हैं, दस सेकेंड है, क्वेश्चन का आंसर पिक करें और आंसर जल्दी से पिक करें, उसके बाद इसके बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं कितने लोगों को पता है, जल्दी से बताएं यहाँ पर कौन सा आंसर है, हल्दी, तंबाकू, केसर या खुबानी। चलिए फटाफट अपना आंसर दीजिए, कौन सा सही है इसमें से। चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। आंसर यहाँ पे हल्दी, ठीक है। हल्दी एक पुष्पीय पौधा है या जिंजर फैमिली से संबंधित है और इसका वानस्पतिक नाम है करकुमा लोंगा। इसका उपयोग धार्मिक समारोहों के अलावा मसाला, डाई, दवा, कॉस्मेटिक के रूप में किया जाता है। इसका पीला रंग मुख्य रूप से करक्यूमिन नामक एक चमकीले पीले फेलोनिक यौगिक के कारण होता है। भारत विश्व में हल्दी का एक प्रमुख उत्पादक और निर्यातक देश है और वैश्विक स्तर पर हल्दी का 80 परसेंट यहाँ पर उत्पादन करता है। वर्ष 2018 में तेलंगाना भारत में हल्दी प्रमुख उत्पादक राज्य था और महाराष्ट्र, तमिलनाडु उस रैंकिंग में दूसरे और तीसरे स्थान पर थे। इसे समुद्र तल से 1500 मीटर की ऊंचाई पर विभिन्न उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों में 20 से यहाँ पर 35 डिग्री सेल्सियस के तापमान और 1500 मिलीमीटर तक की यहाँ पर या उससे अधिक की वार्षिक वर्षा तथा सिंचित परिस्थितियों में यहाँ पर उगाया जाता है। अतः विकल्प ए सही है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हरित धारा का सबसे अच्छा वर्णन है? पहला, यह एकल कृषि पद्धति के हानिकारक प्रभावों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए शुरू किया गया एक कार्यक्रम है। दूसरा, यह मवेशियों के द्वारा मीथेन उत्सर्जन को कम करने के लिए विकसित एक फीड सप्लीमेंट है। तीसरा, यह मवेशियों के अधिक चरने से प्रभावित भूमि के कायाकल्प हेतु एक पहल है। और चौथा, इसका उद्देश्य गोजातीय आबादी की स्वदेशी नस्लों का विकास और संरक्षण करना है। तो चलिए बताइए यहाँ पे हरित धारा से संबंधित यहाँ पे कौन सा कथन सही है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार में से यहाँ पर कौन सा सही है? चलिए जल्दी से फटाफट अपने इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है? दस सेकंड है आपके पास। कौन सा आंसर हरित धारा का यहाँ पर उससे रिलेटेड आपका सही है? चलिए देखते हैं कितने लोगों को पता है हरित धारा से रिलेटेड, हरित धारा से कौन सा कथन यहाँ पे संबंधित है। चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। ठीक है, आंसर देखिए आपका बी। हाल ही में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीआर ने हरित धारा नामक एंटी मेथनोजेनिक फीड सप्लीमेंट विकसित किया है, जो मवेशियों के द्वारा किए जाने वाले मीथेन उत्सर्जन में 1720% की कटौती कर सकता है। इसके परिणामस्वरूप दूध का उत्पादन भी आपका बढ़ सकता है। हरित धारा यानी कि हाइड्रोजन उत्पादन के लिए जिम्मेदार आमाशय रुमेन प्रोटोजोआ रोगाणुओं की आबादी को कम करना है और मीथेन तथा कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हेतु आर्किया यानी कि बैक्टीरिया समान संरचना को उपलब्ध कराता है। इसमें टैनिन युक्त पौधों पर आधारित स्रोतों से बनाया जाता है और टैनिन जो है कड़वे, कसैले, रासायनिक यौगिकों वाले एक उष्णकटिबंधीय पौधों के रुमेन से प्रोटोजोआ को हटाने के लिए किया जाता है। हरित धारा का जो उपयोग करने के बाद किण्वन से अधिक प्रोपियोनिक अम्ल का उत्पादन करने में मदद करेगा, जो लैक्टोज यानी कि दूध शर्करा के उत्पादन शरीर को के वजन को बढ़ाने के लिए अधिक ऊर्जा को यहाँ पर प्रदान करेगा। इससे किसानों को आर्थिक लाभ होगा। अर्थात कथन भी कथन यहाँ पे आपका जो विकल्प है बी सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत विश्व स्तर पर सर्वाधिक पशुधन मौजूद है। दूसरा, पिछले दशक में कृषि और संबंधित क्षेत्रों में पशुधन के योगदान में गिरावट आई। तीसरा, राष्ट्रीय पशुधन मिशन को श्वेत क्रांति की एक उप योजना के रूप में लागू किया जा रहा है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी ए दो और तीन, डी एक और तीन। तो ये बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तीन कथन दिए गए हैं, तीन में से कौन कौन से कथन यहाँ पे सही हैं, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कौन सा विकल्प सही है, ए बी सी या डी। दस सेकंड है आपके पास अपने आंसर को सबमिट करने के लिए। तो चलिए फटाफट यहाँ पे आंसर दीजिए, कौन सा आंसर इसका सही होगा, जल्दी से।
चलिए आंसर यहाँ पे चेक कर लें। I hope अब तक तो आपने आंसर यहाँ पे पिक कर लिया होगा। आंसर आपका डी एक और तीन यहाँ पे सही है। क्यों सही है? देखिए यहाँ पे भारत दुनिया का सर्वाधिक पशुधन मौजूद है और कथन एक तो सही है। बीसवीं जनगणना क्या कहती है? बीसवीं पशुधन गणना क्या कहती है कि देश में पशुधन की कुल जनसंख्या पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन है, जो कि पशुधन गणना 2012 की तुलना में चार दशमलव छः परसेंट अधिक है। बड़ी संख्या में किसान अपनी आजीविका के लिए पशुपालन पर निर्भर हैं और लगभग 55% ग्रामीण आबादी आजीविका का समर्थन करता है। आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार कुल कृषि और संबद्ध क्षेत्र में पशुधन का जो योगदान है सकल मूल्यवर्धन स्थिर कीमतों पर यह एक चौबीस दशमलव तीन दो प्रतिशत है। दो हज़ार चौदह पंद्रह से बढ़कर यह अट्ठाईस दशमलव छः तीन परसेंट और दो हज़ार अठारह उन्नीस में यहाँ पर हो गया है। अतः कथन दो यहाँ पे सही नहीं है। साथ ही यहाँ पे एनएलएम को यहाँ पर वित्तीय वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में लॉन्च किया गया। यह पशुधन उत्पादन प्रणालियों, सभी हितधारकों की क्षमता निर्माण में मात्रात्मक गुणात्मक सुधार को सुनिश्चित करने का प्रयास करता है। इस योजना को अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से श्वेत क्रांति यानी कि राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना की उप योजना के रूप में लागू किया जा रहा है। अतः कथन तीन भी यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला, आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम फसलें। दूसरा, संगरोध प्रणाली। तीसरा, जर्म वॉरफेयर। उपरोक्त में से कौन सी विधि कीट नियंत्रण विधियों के रूप में प्रयोग की जा सकती है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल दो और तीन, डी एक दो तीन। तो ये बताइए, ऊपर दिए गए तीन ऑप्शन में से तीन यहाँ पे जो कथन या शब्द दिए गए हैं, प्रणाली दी गई है, इसमें कौन सी कीट नियंत्रण विधि आपके लिए सबसे बेहतर हो सकती है या किसका प्रयोग हम कीट नियंत्रण विधियों के लिए कर सकते हैं? चलिए सभी लोग आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का। राइट आंसर क्या होगा? ए बी सी डी में इसका राइट आंसर क्या है? दस सेकेंड है आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए। चलिए आंसर यहाँ पे चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आंसर है आपका डी है, ठीक है। आंसर कौन सा है यहाँ पे आपका डी है। कीट को नियंत्रित करने के लिए सबसे लोकप्रिय तरीकों में आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम फसलें और कीटनाशकों का उपयोग शामिल किया जाता है। प्राकृतिक दृष्टिकोण से ततैया जैसे कीटों को आवश्यक आवश्यक होने पर खेतों में छोड़ा जाना शामिल है। साथ ही साथ एक जर्म वॉरफेयर विकसित करना जो उन बीमारियों को अलग करे जिनसे कैटरपिलर आर्मी वर्म प्रवण होता है कि जो वैज्ञानिक खोज की जा रही है। साथ ही यहाँ पर देखें तो एक संघरोध जो प्रणाली है इसके तहत ऐसे कीड़ों की मेजबानी करने वाले अनाज और पौधों के आयात का शिपिंग बंदरगाहों, हवाई अड्डों, भूमि सीमा पर निरीक्षण किया जाता है। भारत में संगरोध प्रणाली 2003 में प्लांट क्वारंटाइन भारत में आयात का विनियमन आदेश द्वारा शासित है, जिसे वर्ष 1914 के विनाशकारी कीट और कीट अधिनियम के तहत अधिसूचित किया गया है। अतः विकल्प डी सही है।
चलिए अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्राकृतिक रबड़ के बागान को नम और आर्द्र जलवायु के 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक के तापमान की आवश्यकता होती है। दूसरा, आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम रबड़ संयंत्र मैगजीन मैग्नीज युक्त सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज जीन के साथ ठंड और सूखे जैसे पर्यावरण स्थितियों का सामना कर सकता है। तीसरा, भारत में तमिलनाडु एक शीर्ष रबर उत्पादक राज्य है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल दो और डी केवल तीन। तो बताइए यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं, तीन में से कौन कौन से सही हैं। नीचे आपको दिए गए हैं चार ऑप्शन, तो अपने अपने आंसर आप पिक करें। दस सेकंड है इसके लिए, दस सेकंड में आप अपने आंसर को पिक करके बता सकते हैं कौन सा आपके हिसाब से यहाँ पे सही होगा। चलिए फटाफट अपने आंसर यहाँ पे दीजिए। चलिए आंसर को देख लेते हैं क्वेश्चन का। यहाँ पे आंसर है ए है, ठीक है। हाल ही में रबड़ अनुसंधान संस्थान द्वारा विकसित विश्व का पहला आनुवंशिक रूप से संशोधित रबड़ संयंत्र असम में स्थापित किया गया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा करंट, आइए देखते हैं क्या है और विशेष। देखिए, रबड़ संयंत्र इस क्षेत्र के विशेष रूप से विकसित अपनी तरह का पहला यह संयंत्र है, जिसे पूर्वोत्तर क्षेत्र की जलवायु की परिस्थितियों में रबड़ की अच्छी तरह से विकसित होने की आशा है। आनुवंशिक संशोधन प्रौद्योगिकी में प्रयोगशाला तकनीकों का उपयोग कर प्रजातियों के विशिष्ट लक्षणों के लिए जीन को स्थानांतरित किया जाता है। इस रबड़ में मैग्नीज युक्त सुपर ऑक्साइड डिसम्यूटेज जीन को अंतर्वेशित कराया गया है, जिसके चलते उत्तर पूर्व में शीत ऋतु में पड़ने वाली कड़ाके की ठंड का मुकाबला करने में भी ये सक्षम होंगे। एमएनएसओडी जीन पौधों को ठंड और सूखे जैसे गंभीर पर्यावरण प्रभावों से बचाने की क्षमता है, अतः कथन दो सही है। यह एक भूमध्यरेखीय फसल है, परंतु विशेष परिस्थितियों में इसे उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगाया जाता है। इसकी वृद्धि के लिए आवश्यक दशाएं हैं कि इसका तापमान जो होना चाहिए नम और आर्द्र जलवायु 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान नहीं हो। कथन एक सही है। वर्षा देखिए तो वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए। मृदा जो है वो आपको अच्छी जल निकासी वाली जलोढ़ मृदा। रोपड़ फसल के लिए कुशल कृषि, कुशल श्रम की सस्ती और पर्याप्त आपूर्ति। अंग्रेजों ने भारत में पहला रबर बागान वर्ष 1902 में केरल के पेरियार नदी के तट पर स्थापित किया था। भारत वर्तमान में उच्चतम उत्पादकता के साथ विश्व में प्राकृतिक रबड़ का छठा सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत के शीर्ष तीन राज्यों में केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक हैं, अतः कथन तीन यहाँ पे सही नहीं है।
अगला क्वेश्चन, बांस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, वर्ष 2017 में बांस को वृक्ष की श्रेणी से हटाने हेतु भारतीय वन अधिनियम 1927 में संशोधन किया गया। दूसरा, सीएसआईआर द्वारा कर्नाटक में बीमा बांस से एक ऑक्सीजन पार्क निर्मित किया गया। तीसरा, बीमा बांस सर्वाधिक तीव्र गति के साथ बढ़ने वाला पौधा है जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कम करने हेतु सबसे अच्छा कार्बन सिंक है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल तीन और डी एक और तीन। तो ये बताइए यहाँ पे कौन सा बांस के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से गलत हैं, ये आपको बताना है। कौन सा इसमें सही नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तीनों कथन को आपने देख लिया है, पढ़ लिया है, तो अपने अपने आंसर दीजिए। दस सेकंड है, सभी लोग अपने अपने आंसर को सबमिट कर सकते हैं। आराम से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा है, ए, बी, सी या डी। चलिए आंसर देख लेते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है देखिए बी है, ठीक है। वर्ष 2017 में बांस को वृक्ष की श्रेणी से हटाने हेतु भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस में संशोधन किया गया। अतः कथन एक यहाँ पे सही है। परिणाम स्वरूप कोई भी बांस की खेती व्यवसाय कर सकता है, उनकी कटाई करने हेतु, उत्पादों को बेचने हेतु अनुमति लेने की आवश्यकता नहीं होती है। हाल ही में तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा यहाँ पर कोयम्बटूर के परिसर में बीमा बांस से एक ऑक्सीजन पार्क का निर्माण किया गया। अतः कथन दो सही नहीं है। बीमा बांस एक उच्च क्लोन जिसे बम्बूसा बालकोवा के जो कि बांस की एक उच्च उपज देने वाली प्रजाति से प्राप्त किया गया है और बांस के इस क्लोन को पारंपरिक प्रजनन विधि द्वारा विकसित किया गया है। इस प्रजाति को सर्वाधिक तीव्र गति से विकसित होने वाले पौधों के रूप में माना जाता है और यह उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों में प्रतिदिन डेढ़ फीट यहाँ पर बढ़ता है। इसे कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कम करने हेतु सबसे अच्छा कार्बन सिंक माना जाता है। कथन तीन भी यहाँ पर आपका सही है। अगला क्वेश्चन, फसल प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, कृषि वानिकी केवल अस्थायी विविधता को बढ़ावा देती है। दूसरा, फसल चक्र समान रूप से फसलों की स्थायी और अस्थायी विविधता दोनों को बढ़ावा देती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो चलिए बताएं इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा सही है। दोनों कथन को आराम से पढ़ें, चार ऑप्शन दिए हैं और उसके अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा वो बताएं।
चलिए आंसर इसका चेकआउट कर लेते हैं। देखिए आंसर इसका डी है, ठीक है। कृषि वानिकी सामाजिक वानिकी एक महत्वपूर्ण भाग है। उसके अंतर्गत किसान एक खेत में फसल उगाने के साथ साथ पेड़, चारा पैदा करने वाले पौधे, घास, फलीदार फसलें उगाते हैं। यह फसलों की स्थायी और अस्थायी विधियों को दोनों को यहाँ पे बढ़ावा देता है। अतः कथन एक यहाँ पे सही नहीं है। विभिन्न फसलों की कृषि निश्चित किसी निश्चित क्षेत्र पर निश्चित क्रम से किसी निश्चित समय में बोने को सस्य आवर्तन या फसल चक्र कहते हैं। अधिकतर फसल चक्र के माध्यम से अस्थायी विविधता प्राप्त की जाती है क्योंकि यह अनुक्रमिक फसल है। अतः कथन दो भी यहाँ पर सही नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है, फसल गहनता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह कृषि वर्ष में एक ही खेत से कई फसलों के उत्पादन को संदर्भित करता है। दूसरा, इसमें वर्तमान में स्वतंत्रता के बाद से उल्लेखनीय वृद्धि यानी कि 50% से अधिक की यहाँ पर दर्ज की गई है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? ए है केवल एक, बी है केवल दो, सी है एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो फसल गहनता को लेकर के जो यहाँ पर कथन दिए गए हैं इनमें से कौन सा कथन है जो सही है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चार ऑप्शन हैं। जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। दस सेकंड है आपके पास अपने आंसर को सबमिट करने के लिए, तो जल्दी से करें, अपने अपने आंसर को बारे में बताएं। फसल गहनता के बारे में आपने पढ़ा होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे कितने लोगों को पता है, याद है, क्लियर है। चलिए तो आंसर अब तक दे लिया गया होगा, आई होप. आंसर चेक करते हैं। आंसर है यहाँ पर आपका सी है। देखिए भारत में गन्ने की खेती के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में 21 डिग्री सेल्सियस, 27 डिग्री सेल्सियस से 75 डिग्री सेल्सियस से 100 सॉरी 21 से यहाँ पे 27 डिग्री सेल्सियस तापमान और 75 सेंटीमीटर 100 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा के साथ गर्म और आर्द्र जलवायु के अनुकूल मानी जाती है। अतः कथन एक यहाँ पे सही है। इसके अलावा भारत में गन्ने की खेती है तो मुख्य रूप से बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, पंजाब, उत्तर प्रदेश में इसमें खेती की जाती है। और उत्तर प्रदेश यहाँ पर देखा जाए तो सर्वाधिक यहाँ पर 40% का इसमें योगदान देता है। और कर्नाटक का स्थान यहाँ पर देखा जाए, महाराष्ट्र कर्नाटक का इसके बाद आता है। कुल घरेलू उत्पादन में इनका क्रमशः 21 और 11% का यहाँ पर योगदान है। अर्थात कथन दो सही है। अगला देखिए यहाँ पे मोटे अनाजों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यहाँ पे सही है। पहला, ये सूखा प्रतिरोधी फसलें हैं जिन्हें सुपर फूड कहा जाता है। दूसरा, भारत में मोटे अनाज की कोई स्वदेशी फसल नहीं उगाई जाती है। और तीसरा, मोटे अनाज की फसलों में कैल्शियम और प्रोटीन की अधिक मात्रा पाई जाती है। नीचे दिए कूट का सही उत्तर को चुनिए। केवल एक और दो, बी केवल दो, सी एक और तीन और डी एक दो तीन। तो बताइए मोटे अनाजों को लेकर के यहाँ पे कौन सा कथन सही है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा। दस सेकेंड है अपने अपने आंसर को पिकअप करने के लिए, तो जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। मोटे अनाजों को लेकर के कौन सा कथन यहाँ पे सही है।
चलिए आंसर इसका चेक कर लेते हैं। देखिए आंसर है आपका सी, ठीक है। मोटे अनाजों को अक्सर सुपर फूड के नाम से संदर्भित किया जाता है। मोटे अनाज में गेहूं चावल की तुलना में सस्ते होने के साथ साथ उच्च प्रोटीन, फाइबर, विटामिन, आयरन पाए जाते हैं और पोषण हेतु यह बेहतर आहार होते हैं। मोटे अनाजों में कैल्शियम के और मैग्नीशियम की प्रचुरता भी होती है, जैसे रागी में सभी खाद्यान्नों की तुलना में कैल्शियम की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। ये कठोर और सूखा प्रतिरोधी फसल हैं जिनका वृद्धि काल 70 से 100 दिन गेहूं चावल के 120 से 150 दिन की फसल की तुलना में कम होता है। इसके अलावा मोटे अनाज होते हैं साढ़े तीन सौ पाँच सौ मिलीमीटर को और गेहूं और चावल 600 से 1200 मिलीमीटर की फसल की तुलना में कम जल की आवश्यकता होती है। अतः कथन एक और तीन यहाँ पर सही हैं। वर्तमान में भारत में उगाई जाने वाली तीन प्रमुख मोटे अनाज की फसलें ज्वार, बाजरा और रागी हैं। साथ ही साथ भारत में मोटे अनाजों की जैव आनुवंशिक रूप से विविध स्वदेशी किस्मों की एक समृद्ध श्रृंखला को विकसित कर रहा है। अतः कथन दो यहाँ पे सही नहीं है। प्रमुख उत्पादक राज्यों में देखा जाए तो राजस्थान, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा इसमें प्रमुख राज्य हैं। चलिए अगला इसमें देखते हैं, बैगनी क्रांति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह लेवेंडर नामक फूलों की खेती से संबंधित है। दूसरा, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद बैगनी क्रांति के लिए उत्तरदायी निकाय है। उपर्युक्त में से कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। तो बैगनी क्रांति से संबंधित यहाँ पे कौन सा कथन आपका सही है? दस सेकेंड है, जल्दी से अपने अपने आंसर दीजिए। चलिए आंसर चेक करते हैं, ठीक है। आंसर है आपका सी है, ठीक है। कौन सा सी है यहाँ पे? जम्मू में डोडा जिले के गांव में 500 किसानों के द्वारा मक्का की खेती से लेवेंडर की ओर स्थानांतरण के बाद से अपनी आय में चौगुनी वृद्धि दर्ज की, जिसे बैगनी क्रांति के नाम से जाना जाता है। या अरोमा मिशन के तहत की गई पहल के कारण संभव हो पाया था। कथन एक यहाँ पे सही है। CSIR, Indian Institute of Integrative Medicine Jammu, ये दोनों निकाय मिलकर के अरोमा मिशन के तहत बैगनी क्रांति को सफल बनाने के लिए उत्तरदायी है। कथन दो यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी फसल ऑपरेशन ग्रीन्स के अंतर्गत आती है? टमाटर, तिलहन, प्याज, आलू। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चुनिए। पहला है केवल दो और तीन, बी है तीन और चार, सी है एक तीन चार और डी है एक दो तीन चार। तो ऑपरेशन ग्रीन्स से संबंधित यहाँ पे कौन सा कथन सही है? चार ऑप्शन है आपके पास, दस सेकंड है अपने आंसर को देने के लिए। आसान सा प्रश्न है ऑपरेशन ग्रीन्स। चलिए देखते हैं कितने लोगों को पता है। फटाफट इसका आंसर दीजिए। ऑपरेशन ग्रीन में कौन कौन सी फसलों को शामिल किया गया है? ए, बी, सी या डी, कौन सा आंसर इसका सही है?
चलिए आंसर देख लेते हैं। देखिए आंसर है आपका सी, ठीक है। इसमें देखिए हाल ही में केंद्र सरकार ने स्वीकार किया है कि 2013 में से देश में कृषि आय का वास्तविक मूल्यांकन नहीं किया गया है। ऑपरेशन ग्रीन्स का उद्देश्य 2022 के अंत तक किसानों की आय को दोगुना करना है। 2018-19 के ऑपरेशन फ्लड की तर्ज पर किसान उत्पादक संगठनों, कृषि रसद, टमाटर, प्याज, आलू के मूल्य की श्रृंखला को एकीकृत विकास के लिए प्रसंस्करण सुविधाओं और पेशेवर प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए ऑपरेशन ग्रीन की यहाँ पे घोषणा की गई। अतः विकल्प सी यहाँ पे सही है। टीओपी मूल्य श्रृंखला का विकास यह सुनिश्चित करेगा कि उपभोक्ताओं को प्राप्त राजस्व का अधिक हिस्सा किसानों को जाए और फसलों को कीमतों को स्थिर रखा जाए और केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित ये की जा रही है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, आनुवंशिक रूप से संशोधित फसलों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, यह पादप प्रजनन की एक प्रक्रिया जिसमें वांछित लक्षणों के साथ संतति हेतु समान लक्षणों वाली प्रजातियों के बीच संकरण कराया जाता है। दूसरा, डीएमएच इलेवन सरसों एकमात्र आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम फसल है जिसके प्रयोग की भारत में अनुमति है। तीसरा, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर जीएम फसलों के वाणिज्यिक उत्पादन की अनुमति प्रदान करने हेतु शीर्ष निकाय है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा यहाँ पे सही नहीं है? ए है केवल एक और दो, बी है केवल दो, सी है दो और तीन, और जबकि डी है ऑप्शन केवल तीन। तो ये बताइए यहाँ पर आनुवंशिक रूप से संशोधित फसलों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विचार यहाँ पे सही है? तीन कथन है, कौन सा यहाँ पे सही नहीं है? ठीक है, कौन सा कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। चलिए यहाँ पे देखते हैं कितने लोगों को इसका आंसर पता है। क्वेश्चन यहाँ पे इस क्वेश्चन का answer A B C D में से राइट ऑप्शन क्या है, जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए तो आंसर चेक कर लेते हैं। आंसर देखिए यहाँ पे सी है। जियो टेक्सटाइल सिंथेटिक रेशे हैं जिसमें पॉलिएस्टर और पॉलीप्रोपाइलिन या मानव निर्मित सामग्री है। इनकी पारगम्यता अलग अलग होती है। पारगम्यता का तात्पर्य है कि उनकी सतहों में बहुत छोटे छोटे छिद्र होते हैं तथा तरल गैसों तरल या गैसों को इनसे होकर गुजरने की अनुमति देते हैं। जियो टेक्सटाइल सिंथेटिक रेशों की विशेषता है कि ये प्राकृतिक रूप से मजबूत, अत्यधिक टिकाऊ, टूट फूट, मोड़, नमी प्रतिरोधी और किसी भी सूक्ष्मजीवी माइक्रोबियल के हमले से युक्त हो, मुक्त होते हैं। इनका उपयोग ढलानों, तटबंधों, नदी तटबंधों, खान के ढेर वाले ढलानों के स्थिरीकरण तथा मृदा अपरदन आदि को रोकने के लिए किया जाता है। अतः कथन दो यहाँ पे सही है। यह नालियों के वाले जमाव को रोकने के लिए यहाँ पे प्रभावी फिल्टर के रूप में काम करते हैं। अतः कथन एक भी यहाँ पर सही है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। हाल ही में समाचारों में देखे गए निंद्रन केले के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, निंद्रन केले की खेती केरल के त्रिशूर जिले में की जाती है। दूसरा, निंद्रन केले को वर्ष 2014 में भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्राप्त हुआ। तीसरा, आईआईटी मद्रास ने निंद्रन केला से एक नया उत्पाद केला ग्रिट विकसित किया। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा सही नहीं है? पहला, एक एक ए है ऑप्शन केवल एक और दो, बी है केवल दो, सी है केवल तीन और डी है दो और तीन। तो बताइए निंद्रण केले को लेकर यहाँ पे तीन यहाँ के जो कथन इनमें से कौन कौन सा सही है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अपना आंसर है, सॉरी सही नहीं है आपको बताना है। तो ए बी सी डी में इसका राइट आंसर बताना है कि कौन सा यहाँ पे कथन सही नहीं है। चलिए देखते हैं यहाँ पर निंद्रण केले को लेकर कितनी जानकारी है आपके पास, कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ पे ए बी सी डी में से। चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। आंसर यहाँ पे सी है। देखिए क्यों सी है, चिंगाजी चिंगाजी गोडन निंद्रन केला, जिसे चिंगाजी गोड़े केला के रूप में भी जाना जाता है, यह केरल के त्रिशूल जिलों में सबसे लोकप्रिय पारंपरिक फलों में से है और तथा कथन एक यहाँ पे सही है। निंद्रन केला की यह किस्म इसके विशिष्ट स्वाद, गुच्छे के आकार, रंग के लिए इसे प्रदान किया जाता है और इस फसल की खेती मुख्य रूप से जैविक तरीके से की जाती है और इसकी फसल की अवधि तेरह से चौदह माह होती है। केरल में उगाए जाने वाले चिंगाजी कोडे निंद्रन केले को वर्ष 2014 में भौगोलिक संकेतक का टैग दिया गया था। कथन दो भी यहाँ पर आपका सही है। हाल ही में केरल के पप्पनम कोड में वैज्ञानिक अनुसंधान औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सी एस I R अंतःविषयी विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए राष्ट्रीय संस्थान के वैज्ञानिकों ने निंदन केला से एक उत्पाद केला ग्रिट ग्रैन्यूल्स विकसित किया है। अतः कथन तीन यहाँ पे सही नहीं है। सी एस I R Bharat का सबसे बड़ा अनुसंधान और विकास संगठन है। चलिए आज का अपना अंतिम प्रश्न लेते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला, बारह घंटे के प्रकाश अवधि, दूसरा कैल्शियम युक्त कैल्शियम कार्बोनेट प्रचुर मात्रा होना और तीसरा उपयुक्त गर्मी और सर्दी वाली जलवायु। केसर के उत्पादन में उपरोक्त में से कौन सी दशाएं आवश्यक हैं? ए है केवल एक और दो, बी है दो और तीन, सी है केवल दो, डी है एक दो तीन। तो बताइए यहाँ पर केसर के लिए कौन कौन सी दशाएं सबसे उपयुक्त होती हैं, ए, बी, सी या डी। आज का अंतिम प्रश्न, अपना आंसर दीजिए। परफॉर्मेंस ओवरऑल कैसा रहा ये भी चेक कीजिएगा। कितने आपको यहाँ पर एग्रीकल्चर रिलेटेड यहाँ पे कौन कौन से क्वेश्चन आए, कहाँ पे आपकी गलतियाँ हो रही हैं, तो इनका रिवीजन ज़रूर आज कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे गलतियाँ ताकि कम हो एग्रीकल्चर, क्योंकि रिलेटेड क्वेश्चन बढ़े हैं पिछले कुछ वर्षों में और लगातार ऐसे आने वाले क्वेश्चंस को देखते हुए इस सेशन को यहाँ पर बहुत ही अच्छे से कीजिएगा। एग्रीकल्चर रिलेटेड टॉपिक्स को अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर अगर आपके क्वेश्चन आए तो आपके गलत नहीं होने चाहिए। चलिए आंसर चेक कर लेते हैं। देखिए आंसर है आपका डी है, ठीक है। केसर पौधा जिसे सूखे वर्तिकाग्र या फूल के धागे जैसे हिस्से का उपयोग केसर का मसाला बनाने के लिए किया जाता है। माना जाता है कि पहली शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास मध्य एशियाई प्रवासियों के द्वारा कश्मीर में केसर की खेती शुरू की गई। इसका उपयोग पारंपरिक रूप से कश्मीरी व्यंजनों में किया जाता है और इस क्षेत्र की समृद्धि, संस्कृति, विरासत और प्रतिनिधित्व यहाँ पर करता है। केसर की कृषि से संबंधित यहाँ पर जो कृषि आवश्यक यहाँ पे दशाएं हैं उनको भी देख लीजिए। देखिए ऊंचाई है समुद्र तल से 2000 मीटर की ऊंचाई पर, पर यह इसकी खेती होती है। 12 घंटे की प्रकाश अवधि चाहिए। मृदा जो होती है यहाँ पे अलग अलग प्रकार की होती है।
मान पीएच यहाँ पे छः से आठ होगा, कैलकेरियस यहाँ पे मृदा होगी जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है। और जलवायु जो होती है केसर की खेती के लिए उपयुक्त गर्मी सर्दियों वाली जलवायु की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ओवरऑल आपका जो क्वेश्चन है तो ये इसका राइट ऑप्शन है, यहाँ पर आंसर है डी। तो आज के लिए सेशन में इतना ही। नेक्स्ट जो सेशन करेंगे हम, ठीक है, अगला हमारा जो सेशन होगा देखिए यहाँ पे होगा मंडे को, मंडे टू फ्राइडे हम यहाँ पे आपको पांच सेशन लेंगे और इन पांच सेशन में हर वीक कम से कम ऐसे ही दो सौ क्वेश्चन का टारगेट रहेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे हम अपने ऐसे ही पाँच छः वीक में अर्थात कि यहाँ पर आपको एक हज़ार क्वेश्चन का टारगेट हमें यहाँ पर अचीव करना है। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, नेक्स्ट वीक मिलते हैं मंडे को यहाँ पर कुछ और प्रश्नों के साथ। Thank you so much and good luck.